मुझे खुशी हुई कि मैं पहली थी देखने वाली, बहुत अच्छी है, फैंटास्टिक फिल्म है, एक ही शब्द में मोलूँगी पिचर बहुत ही बैतरीन बनाई है, आयान मुरकर जी का डिरेक्शन लग रहा है, मैनत दिख रही है अच्छा मार्व गली कि अच्छा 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 पहले है, वो शादी के पहले वाला दिखा, उज एक रॉम्नाटिक जडी होती है, दोनों के आखों में प्यार दिखा, रिन्बीर कपूर पच्छी साल के लग रह रहे है, और अलिया आप सोला सल की लग रही है, तो एक न हाँ हाँ पैसा तो बोत लगाया है विच्चर में जो वी एफेक्स एफेक्ट है आप देखो तो आप खुद बोलोगे होलिवुड स्टेल की फिल्म है हाँ केजी एफ की सबकी टक्कर की फिल्म है इसके पार्ट्स भी बन रहे हैं वान टू त्री तो हैरी पॉर्टर जैसे सब पिच्चर आई हैं इंग्लिश की वह होलिवुड टक्कर की फिल्म है मैं ऐसे बोल सकती हूं तो पैसा तो यूज हुआ है पूरा कि मुझे सबसे अच्छा केसरिया लगा सौंग बाकि बीस बहुत अच्छे सब अच्छे मुजिक अच्छा है डायरेक्शन ही मैं बोल रहे हूं कि उनकी मैंने दिखाई दे रही है सबसे अच्छा विए एफ एक्स इफेक्ट जो है पिचर में वह बहुत ही बैतरी नहीं उ बहुत लंबी कहानी है जो आपको समझनी पड़ेगी अच्छा में अच्छा में चार दूंगी क्योंकि पांच दिया तो लोगों के लगेगा पैसा दिया है अच्छा में पांच जो है सबसे पहली बात है कि टेक्निकली इस ओन पार और मतब होलीवोड की जो टेक्निकल एक्सेलन्स से तक्कर ले सकती है और इटिवण पार तो मैं समझता हूं की डार्यक्टर आयन मुकर जी इस मिलेनियम या इस यह डिकेड जिसे दस साल हो जाएगा कि उन्होंने जिस तरह से माउंटिंग की है और प्रोडक्शन वैल्यूस की है तो बहुत ही बढ़िया है और खास तोर पर यह फिल्म 3D मतलब 3D मतलब उसमें देखोगे तो बहुत ही अलग एक मज़ा आता है पर्फामन्स वाइज बच्चन साप तो है मतलब सुपर स्टार है और सुपर एक्टर है तो उनका मतलब कोई ज़ाब नहीं है इस फिल्म की हाइलाइट सबसे बड़ी होई है जो मुझे भी इंटरेस्ट था देखने में की आलिया भट और रंबीर कपूर की जो स्क्रीन पे चैमिस्ट्री कैसे चाह जाती है और मुझे बहुत ही अच्छी लगे कि दोनों स्पॉंटेनियस नैचरल आक्टर थे और उन्होंने बहुत वकुभी से अपना पर्फॉमस दिया है गाने में हो या इंट्रेक्शन जो है बहुत ही अच्छा पर्फॉमस दिया है और इसमें सर्प्राइज एलिमेंट तो नेगेटिव रोल में मौनी रोय है जो हाला कि टीवी स्टार के साफ से उनकी बहुत जादा उनकी शोहरत है लेकिन इस फिल्म में इतना इतनी बड़ी जिम्मेदारी है उनके की पुरा नेगेटिव रोल उनके उपर ही मतब फिल्म केर जो स्पेशल इफेक्स है और बैगराउंड मुजिक की बात है तो बहुत ही मजा आता है और जो उन्होंने श्पेशल जो शूटिंग के सेट्स पे या लैंड्सकेप या लोकेशन या वीएफेक्स जो किये हैं वो भी एक बड़े पर बहुत ही मजा आता है तो मैं काऊंगा कि बजाए आप छोटे सेल फोन में या लैप्टाप में देखने के बजाए ओडियंस को हेटर में आके देखना चाहिए और कोशिश करनी चाहिए कि 3D, 3-Dimensional वाले स्क्रीन पे जाकर देखे तब उनको एक मतब अलगी experience अनुभाव होगा हाँ पाच में से मैं 3.5 साड़े तीन स्टार दूंगा जस्ट फर द परफामूंस अफ आलिया भट रणवीर कपूर और बच्छन साब और मौनी रॉय और जो वी एफेक्स है जो विजूल इफेक्स एंड एस्ट्रा वर्स के जो एफेक्स है और बैगराउंड म्यूजिक के सब इस वज़े से मैं 3.5 स्टार दूंगा हां नागर जुन जो है वो एक सर्प्राइज पैकेज है हाला कि जादातर लोग मतलब उनके परफामूंस से इतने वाकिफ नहीं है क्योंकि वह कभी-कबार ही मतलब हिंदी में आते हैं और जादातर उनके डब्ड फिल्म्स देख करके जाते हैं शारुक खान का एक बहुत जबरदस पेरंस है हाला कि वह डिकलेर हुआ है मतलब उसमें कोई छुपी हुई बात नहीं है मतलब कि शारुक खान है तो लोगों को उसको देख करके बड़ी खुशी होगी विकाज आफ्टर जीरो यह मतलब इस फिल्म में उनकी बहुत ही अलग टाइप की किरदार है और वी एफेक्स में और थ्री डैमेशनल में शारुक कान को देखने के बाद उनके जो खास फैन से तो शारुक कान को देखके मुझे लगता है कि बहुत ही फिदा हो जाएंगे उनको क्योंकि बहुत ही यंग और हैंडसम लगता है और सबसे बले तो शुक्रिया आपने मुझे आपके चैनल्स के लिए ये बाइट लेने के लिए मुझे काविल समझा अब यह कहूँगा कि जब फिल्म पहली पार अनॉंस हुई थी विद्ट टाइटल आप ब्रमास्तर पहले तो इसका नाम ड्रैग पे भी उन्होंने mythology का नाम नहीं लिया और मैं बस यह कहूँगा कि आज जब हमने फिल्म देखी और पूरी फिल्म देखने के बाद यह कहना पड़ेगा कि यह एक mythology फिल्म नहीं है यह contemporary फिल्म है और डिरेक्टर आयान मुकरजी ने अपनी एक fantasy दुनिया प्रियेट के ही है और इस चीज के लिए तो उन्हें दाद देनी पड़ेगी दुर्बा के से हमें पहला हाफ बहुत कमजोर लग रहा था हूं में डर लग रहा था कि यह फिल्म कहा जा रही है पहले हाफ का वह थोड़ा हमें अजीब लगा और मैं कहूंगा कि आलिया भट का जो चारेक्टर है उनकी एक्टिंग भी थोड़ी ऊपर नीचे लगी पहले हैं अगर किसी हिंदी फिल्म में मुझे सबसे अच्छे विजियल एफेक्ट बहुत कम होता है कि हमें हिंदी फिल्मों में ऐसे लाज स्के लेवल के बहुती बहुती बहतरीन विजियल एफेक्ट देखने को मिलते है मुझे याद है इससे पहले अगर किसी हिंदी फिल्म में मुझे सबसे अच्छे विजियल एफेक्ट लगे तो वो थी तुमबाड जो की दुरबागे से बहुत कम स्क्रीन में लगी थी लेकिन उसका जो एक विजियल अपील था कि वो दुनिया में हमें लेके चला गया था तो यहां कहूंगा जो फिल्म का जो क्लाइमाक्स है तो वो बिल्कुल आपको उस ब्रहमास्तर की दुनिया में वो आपको अट्रैट करता है अगर ओर आल में बात करूं तो फिल्म चलनी चाहिए प्योली विजियल एफेक्ट कुछ पहलू है जो शायर आपने हॉलिवुड जैसे बच्चन साब है और इवन बॉनी रॉय आइटिंग जो पहले लग रहा था कि शायद वो इस फिल्म की कमजोर कड़ी हो सकती है लेकर मेरे हिसाब से उन्होंने ठीक टाप काम किया और बल्कि जो उनकी हिंदी है उन्होंने कुछ कुछ अच्छी तरह बोले है तो और इस फिल्म को देता हूं मैं पांट में से तीन स्टार और मैं लोगों से गुदारिश करूंगा यह फिल्म आप देखे और इसे 3D में ही देखे गया विकोज इसका आनन्द आप सबसे ज्यादा 3D में ही उठा सकते है आप अपने अपने तरीके से अपनी कहानी आ उनकी अपनी रचना है तो उनको एप्रिशेट करने के लिए फिल्म आपको जरूर देखनी चाहिए, रनवीर को मैं बहुत पसंद करता हूँ, एक एक्टर के तौर पर, उनको एप्रिशेट करने के आपको एक फिल्म जरूर देखनी चाहिए, आलिया को आप जानते हैं, आज आलिया बेंचमार्क हैं, बॉलियोट का, हर कोई उनके जैसा बनना तो सब कुछ आपके फिल्म जरूर जा सकते हैं, और उनको देखने का मन करता है, अब ही फिल्म का कोई हिस्सा मैं बताओंगा तो लू हो जाएगा, इस्पोईलर हो जाएगा तो उनको और देखने का मन ता, दो गाने मुझे बहुत पसंद है, के सर्या और एक दूसरा काना बोले बोले डूनों गाने मुझे बहुत पस करनें जञा कर दिनकों series my water हमाऊद दोनों ही चीजे हैं आम्तोर पर में फिल्मी गाने नहीं सुन पाता हूं मेरे रुख नहीं पाता है आता है जाता है लेकिन के सईरीया मुझे लगता है कि इसके बारे आपको बात नहीं करना चाहिए क्योंकि जो उनके फैंस हैं वो खुद उसको experience करें मुझे नहीं पदा था मैंने पढ़ा नहीं था तो मेरे लिए वो surprise था वो बहुत अच्छा है सब ने अच्छा काम किया सब अच्छे एक्टर है इसलिए उसमें है क्रीम लोगों को कास किया गया है जो अच्छे एक्टिंग करते हैं जिनका स्टार्डम अच्छा है कई सालों से फिल्म बन रही है तो करन ने अयान ने और पूरी टीम ने जिन भी आटिस्ट को इसमें शामिल किया है, वो बहुत क्रीम लोग हैं, आप प्रनबीर को देख लें, आलिया को देख लें, बच्चन साब को देख लें, नागर जुन कुरा साउथ के स्टार हैं, उनको देख लें, मौनी टीवी से गई हैं, तो डाइनिंग हॉल का हर वेक् प्रनबीर को देख लें, आप लिए अच्छे कापिन नामी आइकार, और उसके साथ हैं, वोली उपके भी अच्छे हैं, इसको डेख करके आप काहना चाहेंगे, बतब आगे चलकी की कैसा रहा हैं, देखें, मैं कई लोगों से बात कर रहा था पिछले हपते या जब से यह सब चल रहा है, कॉंटेंट अगर अच्छा है, तो किसी का माइकल आल कोई नहीं है, जो किसी फिल्म को डुबा दे या बाइकार्ट कर दे, एक अच्छी फिल्म, एक अच्छी कहानी, हर किसी को देखना है, हर कोई उसका भूखा है, प्यासा है, तो कोई साथ, ये बाइकार एक अच्छी कहानी अम उन्होंने बता दिया कि वह क्या चीज है हमारी कुछ हमारे कल्चर से कुछ हमारी इस्टरी से उस तोड़ा बहुत लिया है और मैथलाजी बिल्कुल नहीं है जो भी है हमारे हिस्टरी में है और हिस्टरी ही है मैं तीन स्टार देता हूँ पर देता हूँ इन तीनों का नाम सुनते आये हैं, वानर, मतलब वानरों का सेना, ये वो, All of this we've kept on hearing from our childhood days. So, more than anything else, I'd say this sort of film, which is touted to be a fantasy film, this is a relatable fantasy film. And this was otherworldly, it was a wonderful experience. After a long time, I actually watched a film which I liked from all my heart. आयान मुखर्जी ये रादिया ने फिल्म है, ये इन शादी के बादी के पहले के पहले के शादी के बादी के पहले से चल रही है. यारा साल लगे फिल्म को शूट होने में, and आयान मुखर्जी ये दन अस्वेल जॉब, I would actually want to take the platform to kind of congratulate him, because he's really imaginative right from the very first film, Wake Up Sid, and again, Brahmastra को लेके, he proved that he has the Mukherjee blood in him, we have seen wonderful stalwart filmmakers like, you know, Dev Mukherjee, Joy Mukherjee, was wonderful actor back in the day, and वोही लीनियेज है, lovely, lovely filmmaker he is, and I simply loved his film. Sir, फिल्में अमिताब बच्चन जी का खिर्दार है? अमिताब बच्चन जी का खिर्दार, I'd say that, you know, he plays a guru in the film, if I say a lot, then it would perhaps be giving out a lot about the film, and the plot, I don't really want to do that, but उनका एकी सीन मुझे बहुत ज़दा ये लगा, when he actually, you know, holds the sword, and he starts wielding it, starts fighting with the sword, जितने अनों की काटते हैं, मारते हैं, वोही चीज़ अच्छा लगा, फिर्समें बच्छा थे, because obviously he's a man who's, you know, beyond 70, and maybe for the character, Ayaan required a, you know, face, who has that kind of order, and that kind of, you know, stature in the industry, जिनका बच्छा लिया गया, but besides that, उनका तुतना इंपक्फुल नही था, मेरे इसाब से, after seeing Shah Rukh Khan in the first scene, मैं भही पर फ्लोर हो गया, because it was, it is a hiatus of a long, long time now, recently we've seen Mr. Khan in Rocketry, but in this film, Ramasri, you actually get to see him in his real self, for that matter, you get to see him in his own element, and that actually brought a lot of thrills in my entire body, I felt as though I fell in love with him all over again, after all of these years. वोही एक मुझे थोड़ा से माइन की कास्टिम, I don't know what, he felt again, that's his, I mean, it's his money, and it's Karan Johar's money, his imagination that he actually roped in Mohini Roy, but I personally felt that, you know, he should not have, he should have gone for somebody who could actually do justice to the role, somehow I felt, even after giving a really meaty role to Mohini, she could not really hold her ground in the film. Sir, फिल्मोन अदार्जी जी हैं, अच्छी जी हैं, तो आपको रखाए कि ये साउथ और बश्बालु का मिक्स पैटर रहा है? कि मतलब, he's trying to take in a lot of South actors into consideration, into the bigger picture. लाइगर में, it was a pathetic film, but we've seen Vijay Devra Konda, he worked in a Hindi feature film for the first time, film pit gai, thankfully, and in this film we see Nagarjuna again, but again Nagarjuna, ये first time, तो ने हैं, that Nagarjuna has worked in a Hindi film, he was there, we've seen him in a lot of other films as well, so वो भी ओलना ठीक नहीं होगा, but मेरे सबसे, as long as we can get to see nice films with good actors performing the role to the team. तो पूरा के सब्सेटर ट। फूरा कब फूरा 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 है, अपूरा फूरा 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 है, और मुझे एक भी ऐसा मोमें नहीं लगा, तुर्डीय लाओन करें कि अपन्ए यदुश संपने करें इता अुछ Captwell इता हम पांप स्टीण फ्टीट बॉल्टार्जशक पांपुछ लाए लिफ्ट प्र्छी से करें करें क्यावन अचनक से काना झाल था था की अचनक कि अगचाने किसे घड़िया घड़िया गाने हो रहे थे, वो भी बख्वास गाने है। In this film, every song was situational, every song actually had some action that was entailed to it. That was the best part of it, or background music का क्या कहना, it was wonderful. It was actually a driving force in the entire narrative of the film. Sir, फिल्को कि रिस्टाव देना से? 5 out of 5, without doubt. मेरा बस चलता हो, 10 out of 5 देता है. Thank you sir. Thank you very much.